Hello friends and student, sociology with Dhruv Dixit channel में मैं ध्रुव कुमार दीक्षित आपका स्वागत करता हूँ, वंदन करता हूँ। सर्वप्रथम हिंदू नववर्ष विक्रम संवत की आपको हार्दिक शुभकामनाएँ देता हूँ। आज आपके साथ में वोकेशनल स्टडीज़ जो व्यावसायिक पाठ्यक्रम है उसके थर्ड मॉड्यूल पे चर्चा कर रहा हूँ। इसमें दो चीज़ें हैं। ये मॉड्यूल जो है संचार कौशल और डिजिटल शिष्टाचार पे। इसमें आज मैं आपके साथ करूँगा ईमेल शिष्टाचार और उसके बाद मेरा दूसरा व्याख्यान रहेगा नेटिकेट पे। ईमेल शिष्टाचार, आज प्रौद्योगिकी युग है, संचार कौशल बहुत विकसित हो चुका है और ईमेल से हम सभी परिचित हैं। आप देख रहे होंगे, चाहे स्कूल कॉलेज हो, सरकारी संस्थाएँ हों या व्यावसायिक संस्थान हो, विद्यार्थी हो, सब जगह ईमेल का चलन है। ईमेल ठीक उसी तरह से है जिस तरह से किचन में आज रसोई गैस अनिवार्य है और हर व्यक्ति के पास मोबाइल फ़ोन होना, स्मार्टफोन होना अनिवार्य है, ऐसे ही हर व्यक्ति को ईमेल करना जरूरी है। हमारे आपके बीच में जो संवाद होता है, कम्युनिकेशन होता है, इसको स्थापित करने में ईमेल ने तो सचमुच क्रांति ला दी है, क्रांति। आज आप देखेंगे, हम भले ही चैट करने के लिए, वार्तालाप करने के लिए सोशल नेटवर्क, इंस्टेंट मैकेनिज्म जैसे कई प्रविधियों को पसंद करते हैं, लेकिन एक जब उचित संचार की बात करनी होती है तो ईमेल ही सबसे पसंदीदा माध्यम है। यूनिवर्सिटीज़, वैश्विक निगम, सरकार, छात्र, सीईओ, हर जगह ईमेल का से के माध्यम से संवाद हो रहा है। आजकल तो सरकार के सारे विभाग जो हैं, जो ऑर्डर आदेश देती हैं, सब ईमेल में ही दिए जाते हैं और वो मांगते भी हैं कि ईमेल में आप जवाब दीजिए। अब देखिए, ईमेल के साथ में जब से संचार क्रांति हुई नेटवर्क की, इंटरनेट की, तो ईमेल का चलन है। लेकिन ईमेल के साथ में आप विद्यार्थियों को, चूँकि आप लोग अभी नए नए आए हैं, अभी आपको सरकार से भी कम्युनिकेट करना होगा, अपने कॉलेज से कम्युनिकेट करना होगा, मित्रों में कम्युनिकेट करना होगा, नौकरी के लिए कम्युनिकेट करना पड़ेगा संस्थानों को, तो आपको कुछ खास खास टिप्स दे रहा हूँ। ईमेल Etiquette, ईमेल शिष्टाचार की शिष्टाचार कहते हैं। जैसे आप किसी ऑफिस में जाते हैं ना, अपने प्रिंसिपल के रूम में जाते हैं, तो दरवाज़ा खोलते हैं और पोलाइटली बात करते हैं, मे आई कम इन सर, क्या सर मैं आ सकता हूँ, और फिर अपनी बात रखते हैं। ये शिष्टाचार है, सकारात्मक। लेकिन अगर आप धड़ल्ले से जाएं, झटका मार के दरवाज़ा खोलें और प्रिंसिपल से ऊँची ऊँची आवाज़ में बात करने लगे, वो आपका नकारात्मक व्यवहार है, शिष्टाचार नहीं है। ठीक इसी तरह से हम आप सोचते हैं कि ईमेल में तो सामने वाला दिख नहीं रहा है, कुछ भी लिख दो। नहीं, सामने वाला या आप जिसको मेल भेज रहे हैं वो भी एक इंसान है, मानव है, जानवर नहीं है। आप उसको अपने समकक्ष मान के या अपने से ऊपर मान के उसके साथ शिष्टाचार रखें। इसलिए आप देखिए कि आजकल क्या है, ईमेल शिष्टाचार के तहत कुछ बातें बताऊँगा आपको जो आप सभी के लिए ज़रूरी है, कैरियर में बहुत ही आवश्यक होती है। विद्यार्थियों, आज आपके साथ मैं ईमेल शिष्टाचार की बात करूँगा, इसकी कुछ टिप्स हैं। पहले तो आप लोग फर्स्ट ईयर में आ गए हैं, धीरे धीरे आपकी क्लास बढ़ती जाएगी और आपके जीवन में अनिवार्यता होती जाएगी आपको ईमेल करना। तो आप पहले अपने ईमेल पते का उपयोग करें, एक प्रोफेशनल दिखने वाले ईमेल पते का उपयोग करें। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले जो बनाए आप कंप्यूटर में या मोबाइल में भी बन जाता है, आपसे नहीं बनता आप किसी कंप्यूटर पेशेवर से बनवाएँ, उसमें अपना पहला और अंतिम नाम रखें। अगर आपका वो उससे मैच नहीं हो रहा है तो अपना नाम जैसे ध्रुव और फिर जन्म तिथि जोड़ के, तारीख, महीना, वर्ष को जोड़ के वो बीच में डाल दें, एट the rate कर दें। जैसे मेरा देखिए ईमेल, मैंने अपना ईमेल ईमेल बनाया है D R doctor dot D H R U V underscore Dixit at the rate Y mail dot com. एक और मेरा ईमेल है Dixit D I X I T, फिर नाम रखा मैंने Dixit Dhruv D H R U V, फिर Dixit Dixit Dhruv Dixit at the rate Gmail dot com. ये स्वयं का होने से क्या है, आप कहीं भी प्रयोग कर सकते हैं तो लोगों को समझ में आ जाएगा किसका है, इसमें ज़्यादा वो नहीं, और जो आपको भेजेंगे तो उनको याद रखने में भी सहूलियत होती है। एक और चीज़ है कि आप अपना ईमेल बनाते हैं, हालांकि खर्चीला है, पैसा लगता है, स्वयं का डोमेन अगर आप होस्ट करते हैं और फिर उसको ईमेल के लिए प्रयोग करते हैं तो आप सुरक्षित भी रहेंगे, लेकिन वो महंगा है, उसमें पैसा लगता है। अब देखिए, अब ईमेल में क्या आपको पत्र लिखना है या आपको ड्राफ्ट भेजना है तो पंक्तिबद्ध लिखें, विषय को पंक्तिबद्ध लिखें, पैरावाइज रखें, इसमें पूरे मैसेज को दें, अधूरा नहीं रखें। जैसे आपने लिखा ना, समाजशास्त्र समाज का अध्ययन करता है, समाचार समाजशास्त्र के जन्मदाता अगस्त कॉम्ट। जी नहीं, समाजशास्त्र समाज का अध्ययन करता है, समाजशास्त्र के जन्मदाता फ्रांसीसी विद्वान अगस्त कॉम्ट है। ये कंप्लीट है, अधूरा ना छोड़े।
क्योंकि मैसेज अधूरा छोड़ने से सामने वाला कंफ्यूज होता है और वो इरिटेट होने लगता है। तीसरा पॉइंट है मानक फॉन्ट और न्यूनतम प्रारूपण। मतलब आप जो प्रारूपण देंगे, जो देंगे प्रस्ताव, <coughs> बहुत छोटा होना चाहिए और उसके जो शब्दावली है मानक होना चाहिए। कभी कभी हम ऐसा मेल भेजते हैं जैसे हिंदी में भेजते हैं तो वो बहुतों के लैपटॉप में, कंप्यूटर में और आपके मोबाइल में वो वर्जन नहीं होता है, तो वो मेल खुलता नहीं है, तो उसको समझ में नहीं आता। अब उसको डाइवर्ट करना पड़ता है, उसको फ़ॉन्ट चेंज करना पड़ता है, तो बहुत से लोग करते नहीं हैं। इसलिए आप ऐसा करें कि आप उन्हीं फ़ॉन्टों का प्रयोग करें जो सामान्यतः सभी जगह ओपन हो जाए। हाईलाइट ना करें, अंडरलाइन ना करें, अपने सेंटेंस में कोई हेडिंग ना बनाएं, हाईलाइट ना करें, उसको अंडरलाइन ना करें, ब्लैक ही रखें तो बेटर है, कलर्ड ना करें। के साथ आपको कुछ standard serif, sans serif font डालना होंगे। टाइटल्स जो भी आप डालें ये स्पेसिफिक रखें। प्रयोग करें न्यू रोमन एरियल का प्रयोग करें, न्यू रोमन, और अगर हिंदी में है कृतिदेव टेन का प्रयोग करें। चौथा पॉइंट है भाषा का गलत प्रयोग ना करें। भाषा बहुत अच्छी, आप किसी से बातचीत करते हैं, बदतमीजी नहीं करते ना, पोलाइटली बात करते हैं, यहाँ लिखने में भी भाषा का गलत प्रयोग ना करें। वाक्य संरचना आपकी हमेशा प्रॉपर होनी चाहिए, उचित होना चाहिए, <clears throat> नियम चिन्ह लगाना, लेकिन बहुत ज़्यादा कोटेशन ना डालें, बहुत ज़्यादा पूर्ण विराम ना डालें, कोलन ना डालें। पांचवा बिंदु है संलग्न फाइल। आप जो फाइल अटैच करना है, जैसे आपने बायोडेटा दिया अपना, सीवी दिया, रिज्यूम दिया, रिज्यूम के साथ आप उसमें अपनी मार्कशीट वगैरह देना चाहते हैं, अपने सर्टिफिकेट देना चाहते हैं, वो अटैच करें। वर्णनात्मक फाइल नामों के नाम पहले दें, वर्णनात्मक फाइल। नियोक्ता को रिज्यूम अगर आप भेज रहे हैं कहीं, आप अपना रिज्यूम भेजना है, उसके साथ में आपको बायोडेटा देना है, तो उसमें आपको लिखना पड़ेगा करंट रिज्यूम डैश ध्रुव। तो इसमें वो जो आपका अटैच फाइल रहेगी वो समझ जाएगा ये इसमें रिज्यूम है, खोल लेगा। अगर आपने ये नहीं दिया तो कई बार क्या है, आपके अटैच फाइल ओपन ही नहीं करते हैं नियोक्ता। छठवां पॉइंट है हर मेल में आपके हस्ताक्षर जरूरी है। अगर आपने हस्ताक्षर नहीं करे, अपने सिग्नेचर नहीं करे तो वो मान्य नहीं होगा। उसको प्राथमिकता देता है आपको। हर कोई चाहता है कि आपने भेजा ना, आपका है, ठीक है, आपके मेल से आया, लेकिन उसमें हस्ताक्षर भी होना जरूरी, हो सकता है कोई दूसरा कर दे। <clears throat> इसलिए ईमेल सेटिंग में अपना जाके एक हस्ताक्षर बनाएं, उसे सहेजें, उसको स्टोर कर रखें, जो आपको सभी ईमेल के अंत में स्वतः ही संचालित रूप से जोड़ा जा सके। ऐसा आप हस्ताक्षर अपना बना के रखिएगा।
सातवां पॉइंट है, आपके मेल पे जितने भी मेल आते हैं उनको स्वीकारें, उनकी प्राप्ति को एक्सेप्ट करें। ईमेल पाने पर अगर आपसे जवाब नहीं देते हैं तो वो एक Etiquette नहीं है। ठीक है, कई बार समय के कारण हम नहीं देख पाते, लेकिन जब भी देखें आप अपना ईमेल हर दिन तो नहीं लेकिन दो दिन में ज़रूर चेक करते रहिए। कई बार आपके पास ऑफर आ जाते हैं, आप देख नहीं पाते और चूक जाते हैं। आप अपना ईमेल चेक करें और जितने भी ईमेल आए उनको जवाब भी दें। अब ईमेल में भी देखें, Etiquette आठवां पॉइंट है, अभिवादन करें। हम कहीं जाते हैं ना तो अभिवादन करते हैं, नमस्ते करते हैं, ऐसे आप अभिवादन करें। आपको अभिवादन से शुरुआत करना है अपना ईमेल। आपके जो अभिवादन है दो तरह, औपचारिक, अनौपचारिक। जैसे मैं औपचारिक अभिवादन तो लिखूंगा, प्रिय विजय गंभीर, क्या प्रिय प्रोफेसर विजय गंभीर, ये औपचारिक हुआ। अनौपचारिक, hello Vijay, hello Vasudev, hello Gajanan, hello Mahesh Shukla, ये अनौपचारिक हो गए। और जब आपका मेल पूरा मैटर खत्म हो जाता है तो लास्ट में सादर, साभार, फिर आपके हस्ताक्षर। सभी मेल जो है आप बहुत ही, आपकी भाषा बहुत मजबूत होनी चाहिए। <clears throat> आप जो भी देना चाहते हैं स्पष्ट होना चाहिए। घुमावदार भाषा का प्रयोग ना करें, गोलमाल भाषा का प्रयोग ना करें। नौवां पॉइंट है, समयबद्ध तरीके से उत्तर दें। आपको जो भी मेल प्राप्त हो रहा है उसका उत्तर आप समयबद्ध तरीके दें। नियम तो ये है कि एक अनौपचारिक नियम है, 24 से 48 घंटे में ही आपको अपने मेल का जवाब दे देना चाहिए। और जब आप कंप्लीट हो जाता है, आप फॉरवर्ड बटन दबा रहे हैं, आप फॉरवर्ड करना चाह रहे हैं अपने मेल मैटर को, ईमेल को, <clears throat> तो फॉरवर्ड मैटर बटन को दबाने, मैटर को देख लें आप। फॉरवर्ड बटन दबाने के पहले स्क्रॉल करके पूरा आप मेल चेक कर लें, आपने क्या लिखा है, अभिवादन किया है कि नहीं करा, हस्ताक्षर है कि नहीं, मैटर में आपको कुछ प्लस माइनस तो नहीं करना है। जब आप पूरी तरह से सेटिस्फाई हो जाएं, संतुष्ट हो जाएं, <clears throat> तभी आपको फॉरवर्ड करें। सामान्यतः हम आप क्या करते हैं, ये 10 पॉइंट जो मैंने आपको बताया, हम सामान्यतः क्या करते हैं, खटखट लिखते हैं जल्दी जल्दी और जवाब दिया और उसको फॉरवर्ड कर देते हैं। देखिए, आपने अगर फॉरवर्ड का बटन दबाया तो आपका मेल बहुत ही जल्द जाता है, सेकंडों में आपके मेल एड्रेस पे डिलीवर हो जाता है। तो फिर अगर आपके कमान से तीर निकल गया, बंदूक से गोली निकल गई, फिर लौटेगी नहीं, तो उसमें आपके निगेटिविटी बनेगी। इसलिए हमेशा कई लोग कहते हैं अरे क्या लिखा है, पढ़ना लिखना नहीं आता, कुछ जानकारी नहीं है, कुछ भी लिख देते हैं। इसलिए हमेशा अच्छे से पढ़ने के बाद ही आप फॉरवर्ड का बटन दबाएं। ये कुछ चीज़ें मैंने आपको बताई, ये कहलाती है ईमेल शिष्टाचार, ईमेल Etiquette.
पहला, आज आपकी अनिवार्यता है, ज़रूरत है कि आप अपना एक ईमेल एड्रेस बनाएँ जो कि प्रोफेशनल हो। उसमें आपका पहला और अंतिम नाम होना चाहिए। कुछ लोग जन्मतिथि भी जोड़ लेते हैं, जैसे मैंने कहा ना, Dixit Dhruv Dixit at the rate Gmail dot com मेरा नाम भी है, मेरा टाइटल भी है। विषय पंक्तिबद्ध रखें, पूरे मैसेज को कंप्लीट करें, अधूरा ना छोड़ें। फॉन्ट आपके स्टैंडर्डाइज होने चाहिए। कभी कभी हम भेज देते हैं, वो फॉन्ट खुलता ही नहीं है। फॉन्ट अच्छे दिखते हैं, लेकिन अगले के पास वो फॉन्ट ना होने से वो खुलता ही नहीं है। और इसलिए आप न्यू रोमन एरियल में ही लिखें, सीधे हो टेन में लिखें। इसमें आप अंडरलाइन या हाईलाइट ना करें, पूरे मेल को एक ही सेटिंग में रखें, आप इसको ब्लैक ही रहने दें। अगर आप इसके साथ संलग्न कर रहे हैं, कोई फाइल अटैच कर रहे हैं, तो उसको वर्णात्मक फाइल नामों के नाम के आधार पर रखें। जैसे मैंने रिज्यूम भेजा आर डी बी बी या किसी कंपनी में भेजा, अपना मेल लिखा, मैं ये कर रहा हूँ, भेज रहा हूँ, आपका इस इसमें विज्ञापन हुआ और मैं आपके लिए इस पद के लिए मैं अपना रिज्यूम दे रहा हूँ। फिर उसके बाद में अटैच करें करंट रिज्यूम ध्रुव, तो वो समझ जाता है कि इसमें रिज्यूम है ध्रुव का, तो वो ओपन करेगा। दो चीज, जब आप मेल अपना शुरू करें उसमें अभिवादन करें, मेंशन करें। मैंने बताया ना, प्रिय विजय गंभीर, प्रोफेसर विजय गंभीर, अनौपचारिक रूप से हेलो विजय, हेलो विजय गंभीर, ये सब कर सकते हैं। अंत में जब आपका मेल खत्म हो, सादर, साभार और लास्ट में अपने हस्ताक्षर जरूर करें, क्योंकि हस्ताक्षर आपको बना के स्कैन करके रख लेना चाहिए। जब भी आप करें, मेल करें, तो उसको वहाँ से अटैच कर दें। बिना हस्ताक्षर के भेजा गया आपका मेल जो है अधूरा माना जाता है, इनकम्प्लीट माना जाता है। और दूसरी विशेषता, समयबद्ध, स्टेप बाय स्टेप तरीके से आप उत्तर देना सीखें। अगर आपने अपना ईमेल एड्रेस बनाया है और सब जगह सर्कुलेट किया है, तो आपके पास जवाब भी आएँगे, उनका जवाब दें। जो प्रश्न आते हैं, जो लेटर आते हैं, मेल आते हैं, उनका जवाब भी दें। 24 से 48 घंटे के अंदर अगर आप देते हैं, ये एक शिष्टाचार है। अगर आपके पास कोई मेल आए और आप दो महीने बाद दे रहे हैं, तो वो शिष्टाचार नहीं, आपके नकारात्मक श्रेणी में आएगा। फॉरवर्ड का बटन दबाने के पहले जब आप सबमिट कर रहे हैं, फॉरवर्ड कर रहे हैं, तो एक बार पूरे मेल को चेक कर लें। <clears throat> ये सावधानियाँ हैं बेसिक, विद्यार्थियों को नहीं सभी को रखना पड़ेगा, लेकिन अभी आपकी न्यू कमर है, आपकी शुरुआत है, अभी आप हैबिट में नहीं आए, तो अगर आपने इसको अपनी हैबिट में डाल लिया फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये कहलाता है ईमेल शिष्टाचार।
ये बीए फ़र्स्ट ईयर के वोकेशनल स्टडीज़ में व्यक्तित्व विकास में आपके थर्ड मॉड्यूल में रखा गया है। उसमें उसमें मैंने आपके साथ चर्चा की। आप मेरे वीडियो को इसी तरह लाइक कीजिए, मेरे चैनल सोशलॉजी विद Dhruv Dixit को सब्सक्राइब कीजिए। आपको ऐसे ही विषय की जानकारियाँ निरंतर मिलती रहेंगी। आज के लिए इतना ही।